नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगिता, स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल Boldsky में। कभी कभी अचानक से छाती में दर्द होने लगता है जिसकी वजह से हम डर जाते हैं। हमें ये लगता है कि कहीं ये हार्ट अटैक का संकेत तो नहीं, लेकिन छाती में दर्द होना हमेशा हार्ट अटैक का संकेत नहीं होता। ऐसा गैस की वजह से भी होता है। इसलिए आपको छाती में गैस के लक्षणों को पहचानना बेहद ज़रूरी है। सबसे पहले बात करते हैं गैस का दर्द कहाँ होता है। पेट और सीने में गैस की वजह से दर्द होता है। गैस के कारण छाती में भी दर्द होता है। जब गैस शरीर से बाहर नहीं निकल पाती तो यह पूरे शरीर में कई हिस्सों में घूमने लगती है। जब यह दर्द सीने में पहुंच जाता है तो छाती में दर्द होने लगता है और जकड़न व बेचैनी सी होने लगती है। चलिए बात करते हैं छाती में गैस के लक्षणों की। खट्टी डकार। अगर आपको बार बार डकार आती है या खट्टी डकार आ रही है तो यह गैस का लक्षण है। खट्टी डकार अधिकांशतः छाती में गैस बनने के लक्षण में आता है। जी मचलाना। बहुत से लोगों का गैस बनने की वजह से जी मचलाने लगता है और उन्हें बेचैनी सी महसूस होने लगती है। भूख में कमी। गैस बनने पर कुछ खाने का मन नहीं होता और ऐसे में भूख भी कम लगती है। जब भी हम कुछ खाने का सोचते हैं तो खाने का मन नहीं होता और भूख भी नहीं लगती है। सूजन। गैस बनने पर सूजन जैसा लगने लगता है। पेट फूलना। जब शरीर के किसी हिस्से में या पेट में गैस बनती है तो पेट फूलने लगता है। अगर आपको गैस बन रही है और पेट फूल रहा है तो जल्द इसका इलाज करना चाहिए। खाने के बाद सीने में दर्द। जब भी आप कुछ खाते हैं तो खाने के बाद अगर हर बार आपके सीने में दर्द होता है तो यह गैस का लक्षण है। चक्कर आना। कुछ लोगों को गैस बनने की वजह से चक्कर भी आने लगते हैं। सांस लेने में परेशानी। जब शरीर में गैस ज़्यादा फैल जाती है और दर्द बढ़ने लगता है तो सांस लेने में दिक्कत आने लगती है। ठंडा पसीना आना। शरीर से ठंडा पसीना आता है और हाथ पैर ठंडे हो जाते हैं। तो दोस्तों, हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद ज़रूर आया होगा। हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।